सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope सब ठीक होंगे। दोस्तों अगर आप एक न्यू यूट्यूबर हो तो आपका भी एक सपना है आपके चैनल को मोनेटाइज करने का। जब चैनल को मोनेटाइज करने का बात आता है तो आप सबको ही पता है कि यूट्यूब पे मोनेटाइजेशन का कुछ रूल है और उस रूल में बताया गया है कि आपके चैनल पर वन के सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम चाहिए तभी आपका चैनल जो है मोनेटाइज होगा। यहाँ पर आप सबके दिल में कहीं ना कहीं एक सवाल आता है कि अगर एक साल के अंदर हमारे चैनल का जो वन के सब्सक्राइबर है और चार हज़ार घंटा का वॉच टाइम है कंप्लीट नहीं होगा तो चैनल का क्या होगा। दोस्तों इसी सवाल का जवाब मैं इस वीडियो पर देने वाला हूँ। इस रूल में बताया गया है कि आपका जो हज़ार सब्सक्राइबर है वो कितने दिन में भी हो चलेगा, लेकिन जो चार हज़ार घंटा का वॉच टाइम है वो आपको एक साल के अंदर कंप्लीट करना पड़ेगा। मान लो ये आपका YouTube Channel है और आपने यहाँ पर एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से वीडियो डालना स्टार्ट किया चैनल पर और वीडियो डालते डालते आज एक जनवरी दो हज़ार बीस आ गया, लेकिन इस एक साल के अंदर आपका जो वॉच टाइम है वो सिर्फ तीन हज़ार घंटा का वॉच टाइम हुआ है। अभी भी आपको हज़ार घंटा का वॉच टाइम चाहिए। तो आप क्या होगा, आप जब दो जनवरी दो हज़ार बीस आएगा मतलब दूसरा दिन, उस दिन आपका एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस में जितना भी वॉच टाइम आया था वो वॉच टाइम माइनस हो जाएगा और दो जनवरी दो हज़ार बीस को जो जो वॉच टाइम आएगा, जितना भी वॉच टाइम आएगा वो ऐड हो जाएगा। सीधा भाषा में पहले का जो वॉच टाइम है वो माइनस होता जाएगा और अभी का जो न्यू वॉच टाइम आएगा वो ऐड होता जाएगा। उसके बाद तीन जनवरी दो हज़ार बीस आ गया, तब क्या होगा, आपका जो दो जनवरी दो हज़ार उन्नीस का वॉच टाइम जितना भी था वो भी माइनस हो जाएगा और तीन जनवरी को जितना भी वॉच टाइम आएगा वो ऐड हो जाएगा। मतलब आप जब मोनेटाइजेशन अप्लाई करोगे तब से आपको लास्ट वन ईयर का वॉच टाइम काउंट किया जाएगा। अगर आपने चार साल पहले चैनल पर वीडियो अपलोड किया था और आपका तीन हज़ार घंटा का वॉच टाइम हो गया था, उसके बाद चार साल बाद फिर से आप उस चैनल पर वीडियो अपलोड कर रहे हो तो अभी क्या होगा, उस पहले का जो वॉच टाइम है आप लोगों के मोनेटाइजेशन पर काउंट नहीं होगा। आप लोगों का एक साल पहले तक जितना भी वॉच टाइम आएगा वो काउंट हो जाएगा। मान लो जैसे कि आप उनतीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से आज अगर आप किसी भी चैनल का मोनेटाइजेशन अप्लाई करोगे तो उनतीस अप्रैल दो हज़ार बीस से जितना भी वॉच टाइम आया था इसके बीच में ये वॉच टाइम काउंट किया जाएगा। आपका चैनल चार साल पुराना है, पाँच साल पुराना है, जितना भी पुराना है उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और आप चार साल या तीन साल कितने भी पहले से वीडियो अपलोड कर रहे हो वो भी मैटर नहीं करेगा। बस आपको लास्ट एक साल के अंदर चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम चाहिए तभी आपका मोनेटाइजेशन एनेबल होगा। और अगर सब्सक्राइबर का बात करें तो इसमें कोई भी रूल नहीं है, अगर आपका दो साल में भी सब्सक्राइबर वन के होता है तब भी चलेगा। तो अभी आप आपके यूट्यूबर दोस्तों को ये वीडियो शेयर करो ताकि उन लोगों को भी समझ आ जाए। और लाइक बिल्कुल फ्री है तो लाइक के बटन को दबा दो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दो, ऐसे ही और भी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद।